आपके हिसाब से 42 के बाद क्या आता है? जिसके बाद डिग्री भी नहीं होगी वो भी बता देगा कि 42 के बाद तिरालीस आता है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी अनोखी है, इनका 42 के बाद तिरालीस नहीं बल्कि चौवालीस आता है। जी हाँ, BJP ने आज कथित तौर पर अपना चौवालीसवां स्थापना दिवस मनाया है। मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने चिर परिचित अंदाज में कांग्रेस समेत विपक्ष को खूब घेरा, लेकिन अब फजीहत हो रही है। तो पीएम मोदी ने क्या कहा जिसके बाद से बवाल मच गया है, उस पर आएँगे, लेकिन सबसे पहले आपको सुप्रिया श्रीनेत, कांग्रेस प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत का ट्वीट दिखाते हैं। ट्वीट देखिएगा, इसमें लिखा हुआ है कि 2022 में भाजपा का बयालीसवां स्थापना दिवस था, 2023 में चौवालीसवां हो गया, तिरालीसवां कहाँ गया? बड़े-बड़े आर्टिकल वगैरह लिखे हैं आज भाजपाइयों ने, लेकिन अटल जी और आडवाणी जी का जिक्र भी नहीं है। देख रहा है ना विनोद, तो किस तरीके से क्या दिखाने की कोशिश की है सुप्रिया श्रीनेत ने विनोद को, हम भी आपको दिखा देते हैं। देखिए, BJP की तरफ से जब 6 अप्रैल 2022 को स्थापना दिवस मनाया गया तो वो बयालीसवां स्थापना दिवस था। BJP की तरफ से खुद इसको ट्वीट करके जानकारी दी गई और कायदे से देखा जाए तो ये बयालीसवां ही था। लेकिन जब 2023 आया तो 2022 के बाद 2023 में तिरालीसवां नहीं बल्कि चौवालीसवां स्थापना दिवस मनाया गया। ये हम नहीं कह रहे, बल्कि भारतीय जनता पार्टी ने अपने स्थापना दिवस की लाइव फुटेज को शेयर करते हुए खुद लिखा है। देखिए, BJP की तरफ से लिखा गया है कि PM Shri Narendra Modi addresses party कार्यकर्ताज on BJP's forty fourth foundation day. तो अब हर कोई ये सवाल कर रहा है कि मोदी जी ये बताइए कि 42 के बाद 43 आता है कि 44 आता है? चौवालीसवां स्थापना दिवस कैसे मनाया आपकी पार्टी ने? एक साल कहाँ चला गया और 43 नंबर कहाँ चला गया, बता दीजिए। पहले भी आपकी डिग्री पर सवाल खड़े हो रहे थे और अब आप देख सकते हैं कि जब गिनती में ही गड़बड़ हो जाए तो मामला कितना गड़बड़ दिखाई दे रहा है। फिलहाल सत्तारूढ़ दल है, हजारों कार्यकर्ता हैं, कई नेता हैं, कई सांसद हैं, कई विधायक हैं, किसी की नजर इस पर नहीं गई। जब BJP की तरफ से ट्वीट किया गया तो गोदी मीडिया ने भी चौवालीसवां स्थापना दिवस मनाया। फिलहाल आपको अब बताते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्या कहा और गोदी मीडिया ने क्या चलाया। खबर देखिएगा नवभारत टाइम्स की, आप इसमें लिखा हुआ है कि BJP फाउंडेशन डे, जब उन्हें राक्षसों का सामना करना पड़ा था, BJP नेताओं में मोदी ने भरा हनुमान वाला जोश। तो हनुमान जी का जोश भरा गया है 2024 लोकसभा चुनाव से पहले। खबर में देखिएगा, अंदर लिखा है कि भारत हनुमान जी की तरह शक्तिशाली है, लेकिन 2014 से पहले उसे अपने सामर्थ्य का एहसास ही नहीं था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय जनता पार्टी के चौवालीसवें स्थापना दिवस पर पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा कि आज भारत अपनी ताकत का जानता है और पहचानता है। तो ताकत की बात हो रही है, जानने की बात हो रही है, पहचानने की बात हो रही है। आप देख सकते हैं एक तरफ BJP ने चौवालीसवां स्थापना दिवस मनाया, वहीं दूसरी तरफ खबरों में भी इसे चला दिया गया। आगे इसमें लिखा है कि प्रधानमंत्री ने हनुमान जयंती और BJP के स्थापना दिवस के संयोग से ऐसा चित्र उकेरा कि भाजपा कार्यकर्ताओं के दिल बाग बाग हो गए। उन्होंने बजरंगबली की शक्तियों को याद दिलाया और कहा कि भारत भी वही हनुमान है जिसे 2014 से पहले अपनी ताकत का आभास नहीं था। आज भारत अपनी शक्तियों को पहचान कर सफलता की सीढ़ियों को चढ़ रहा है। उन्होंने हनुमान जी के जीवन चरित्र को भ्रष्टाचार के खिलाफ अपनी सरकार के अभियान से भी जोड़ दिया। पीएम ने कहा कि भ्रष्टाचारियों की तुलना राक्षसों से करते हुए कहा कि हनुमान वक्त पड़ने पर उतने ही कठोर हो जाते थे। तो कथित तौर पर यहाँ पर पीएम मोदी ने BJP या फिर कि खुद को हनुमान बताया है और उसी के साथ विपक्ष को भ्रष्टाचारी होने के साथ साथ राक्षस से तुलना की गई है, क्योंकि कुछ ही दिनों पहले पीएम मोदी ने कहा था कि पूरा का पूरा विपक्ष और पूरे के पूरे भ्रष्टाचारी एक साथ खड़े हो रहे हैं, और अब जब भ्रष्टाचारी राक्षस हो गए हैं तो अब आप समझ सकते हैं कि किस तरह का सिनेरियो गढ़ने की कोशिश की जा रही है। फिलहाल विपक्ष सवाल कर रहा है कि किस तरह की ताकत की बात कर रहे हैं आप। ताकत तो यहाँ पर आप सिर्फ जो सरकारी एजेंसियां हैं उनकी दिखा रहे हैं और उसी की दम पर सरकार बना रहे हैं। आगे आपको बता दें कि एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का इशारा भर हुआ, वहीं दूसरी तरफ अंधभक्तों की टोली फुल एक्टिव मोड में दिखाई दी। जहां एक तरफ कथित तौर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से भ्रष्टाचारियों की तुलना राक्षसों से की गई, वहीं दूसरी तरफ आप देखिएगा कपिल नाम के ये यूजर हैं, ये भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए हैं और ये मल्लिकार्जुन खड़गे के ट्वीट को रीट्वीट करते हुए लिखते हैं कि राक्षस लोग भी हनुमान जयंती मनाने लगे, धन्य हो मोदी जी, क्या क्या करवाओगे इनसे। तो आप देख सकते हैं कांग्रेस के जो अध्यक्ष हैं मल्लिकार्जुन खड़गे, उन्होंने हनुमान जयंती की जो शुभकामनाएं दी हैं उसको रीट्वीट करते हुए राक्षस बताया जा रहा है। तो अंध भक्तों की टोली को इशारा भर चाहिए। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से फुल एक्टिव मोड में दिखाई देते हैं। अब लगातार विपक्ष को राक्षस बताया जा रहा है, मल्लिकार्जुन खड़गे को राक्षस बताया जा रहा है, पूरा विपक्ष राक्षस बन चुका है अंध भक्तों के मुताबिक। एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का बयान है, वहीं दूसरी तरफ फुल एक्टिव मोड में दिखाई दे रही है अंध भक्तों की ये टोली। आपको बता दें कि जब से इस तरह के बयान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से निकलकर सामने आ रहे हैं, तब से विपक्ष ने लगातार सवाल किया है कि ये जो बौखलाहट है वही प्रधानमंत्री को ऐसे बयान देने पर मजबूर कर रही है। पहले सीबीआई के कार्यालय के उद्घाटन के मौके पर कहा गया पीएम मोदी की तरफ से कि भ्रष्टाचारी एक साथ खड़े हो रहे हैं। उसके बाद विपक्ष और भी ज्यादा एकजुट दिखाई दिया। वो लोग भी साथ में आ गए कांग्रेस के जो साथ नहीं थे। ममता बनर्जी समेत अखिलेश यादव ने भी एकजुटता दिखाई। और अब आप देख सकते हैं कि किस तरीके से कथित तौर पर राक्षस से तुलना की जा रही है। तो अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि क्या ऐसे बयानों से BJP खुद के पैरों पर कुल्हाड़ी मारती हुई नजर आ रही है? क्योंकि सर्वे में पहले ही साफ हो चुका है कि अगर विपक्ष एकजुट हो गया 2024 लोकसभा चुनाव में तो भारतीय जनता पार्टी की वापसी करना बहुत मुश्किल है। ऐसे में विपक्ष और भी ज्यादा एकजुट होता हुआ नजर आ रहा है। जहां एक तरफ राक्षस से तुलना की गई है, वहीं दूसरी तरफ आज ही कांग्रेस ने विपक्ष की एकता की तस्वीर को ट्वीट किया है। आप देख सकते हैं तस्वीर को ट्वीट करते हुए कांग्रेस की तरफ से लिखा भी गया है कि यूनाइटेड वी स्टैंड. तो लगातार सदन में जिस तरीके से विपक्ष एकजुट दिखाई दिया, फिर चाहे वो जेपीसी की मांग हो, फिर चाहे वो तिरंगा यात्रा हो, फिर चाहे वो भारतीय जनता पार्टी का विरोध हो, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का विरोध हो, अडानी पर जांच का मसला हो, उसके साथ ही अब आप देख सकते हैं कि धरातल पर भी विपक्ष अब एकजुट दिखाई दे रहा है। तो क्या ये एकजुटता BJP के गले की फांस बन जाएगी? क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ये बयान विपक्ष को और भी ज्यादा एकजुट करने का काम करेंगे? क्या 2024 लोकसभा चुनाव में BJP के लिए ये एकजुटता काफी खतरनाक साबित होगी, जैसा कि सर्वे में निकलकर सामने आया है? इन सभी सवालों के जवाब में और इस पूरी खबर पर आपका क्या कहना है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब बटन दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। मैं प्रियंका, आप देख रहे थे online news india. फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर।